हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। वेलकम टू माय चैनल जिसका नाम है Rima Sudhir. और आज मैं बनाने जा रही हूँ केक, क्योंकि क्रिसमस है तो मैं सोची Christmas special आप लोगों को cakerecipe शेयर करूँ। तो उसके लिए मैं ली हूँ सूजी और बिस्किट ली हूँ, दो कप चीनी, सॉरी दो कप नहीं, दो चम्मच बड़े चम्मच से चीनी, थोड़ा सा घी ली हूँ। तो आप लोग आगे देखिए। और सारे बिस्किट का जो क्रीम है मैं निकाल ली हूँ, तो सबको मैं अलग-अलग दोनों को रखी हूँ। ये बहुत इजी है और फटाफट बन जाता है। तो यहाँ पे रखती हूँ कढ़ाई और इसमें डालती हूँ थोड़ा सा जो घी रखी थी वो, और इसमें डालूँगी सूजी। मैं कल ही वीडियो अपलोड करती बट बनाते बनाते काफ़ी लेट हो गया, तो इसलिए मैं अपलोड नहीं कर पाई। मैं सोची मॉर्निंग टाइम में अपलोड कर देती हूँ। तो ये रेसिपी मैं उम्मीद करूँगी कि आप लोग को अच्छा लगे। तो ये मैं सूजी को हल्का फ्राई कर दी, भूज ले रही हूँ। बस थोड़ा सा भूजना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। तो आप लोग देख सकते हैं। और इसे मैं निकाल ली। तो इसे मतलब पूरा रेड नहीं करना है, हल्का सा भून के निकाल लेना है। और सब बिस्किट और सूजी दोनों को मैं मिक्सी में पीस ली इस तरीके से। और एक गिलास दूध ली हूँ। और यहाँ पे रखती हूँ कुकर, उसमें डाल दी नमक। गर्म होने के लिए दस मिनट इसको रखती हूँ। इस पे रखती एक कोई भी आपके घर में बर्तन हो आप रख सकते हैं। और इसे मैं अब बैटर रेडी कर लेती हूँ। तो दोनों बिस्किट सूजी को मिक्स करती और हल्का हल्का दूध डाल के सबको अच्छे से बैटर को रेडी कर लूँगी मैं। तो यहाँ पे रेडी हो गया है। इस तरीके से मैं अच्छे से मिला ले रही हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे डाल रही हूँ सोडा, बेकिंग पाउडर। इसमें मैं ये नहीं डाल रही हूँ इनो, आप लोग चाहे तो इनो भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे ले ली हूँ बटर पेपर और इसमें डाल देती हूँ। और इसको रख दी। कुकर गर्म हो गया है, दस मिनट के लिए बंद करके छोड़ दी थी। अब मैं इसको थर्टी फाइव मिनट के लिए बंद करके छोड़ दूँगी। तो आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से पक गया है। अब इसमें से निकाल लेती हूँ मैं। मॉर्निंग टाइम में आवाज़ फंस रहा है मेरा, लेकिन आप लोग वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये रेसिपी आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो इसे मैं ठंडा होने के लिए थोड़ा छोड़ दी थी और इसको मैं निकाल ली। अब बटर पेपर है जो उसको मैं निकाल लेती हूँ।
कल रात को मतलब करीबन ग्यारह बज गए थे बनाते बनाते। तो आप लोग ज़रूर बहुत सारा प्यार दीजिएगा इस पर और इसको मैं इस तरीके से कट कर ले रही हूँ। और यहाँ जो चॉकलेट रखी थी, जो बिस्किट का क्रीम रखी थी, सबको एक ही में मिक्स कर दूँगी मैं। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा गर्म पानी करूँगी। तो आप लोग देख सकते हैं मैं कट करके इसे पलट ली हूँ। गर्म पानी करके इसको मैं घोल ली हूँ इस तरीके से। और फिर बिस्किट, सॉरी, फिर मैं केक पे लगा दी, अच्छे से मिला देती हूँ। ये बहुत टेस्टी बनता है, आप लोग एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। बहुत इजी भी है, ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगेगा, फटाफट बन जाएगा। और यहाँ पे मैं डेकोरेट कर रही हूँ तो इस तरीके से मैं की हूँ। अब मैं खड़ा हो के थक गई थी, इसलिए मैं बैठ के सब काम कर रही हूँ। मतलब ना बहुत मतलब एक, एक खाना भी बनाना था रात का, उसके बाद ये भी बनाना था, तो काफ़ी लेट हो गया था और काफ़ी मतलब बहुत थक भी गई थी मैं। तो आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से मैं डेकोरेट की हूँ। तो कैसा लगा आप लोग को ये cakerecipe, आप लोग ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर। जो लोग मेरे चैनल पर नहीं आ रहे हैं प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आप लोगों को ये cakerecipe.